हलो डियो स्टुडेंट्स आज के इस सेशन में हम डिस्कसन करेंगे एवरेज आटोमिक वेट कैसे डिटेर्मिन करेंगे कोई भी आइसोटोप का अगर दोस्तों आपको आइसोटोप ऐसे गिवेन दिया गया है एफ़ी का 54, 56, 57 उसके बाद उसका अबुन्नेंस पर्शेंट दिया जाएगा 5.5%, 91%, 2% और 0.28% और उसके साथ ही दोस्तों आटोमिक मास दिया जाएगा तो आप यहां पर कैसे आटोमिक मास निकाल सकते हो आटोमिक मास एवरेज आटोमिक मास निकालने की तरीका यही है दोस्तों समेशन ओप M1 मतलब की मास इंटो अबुन्ननस पर्शेंटेज प्लोस यह दूसरा आईसोटोम का अबुन्नस इंटो आटोमिक मास जितना भी दिया गया है दोस्तों उसी तरह दोस्तों आप आप अभरेज आटोमिक मास निकाल सकते हो कहने का मतलब मैं यहां पर एक आपको प्रोब्लेम देता हूँ दोस्तों काल्कुलेट दी क्वेशन ऐसे ही आएगा काल्कुलेट दी एभरेज आटोमिक मास अब कर्वन दो कर्वन आइसोटोम दिया गया है C12 और C13 इसका C12 का मास कितना है 12 AMU C13 का मास कितना है दोस्तों 13 AMU और abundance percentage कितना दिया गया है 98.93% और दोस्तों C13 का 1.07% तो यहां पर जो फोर्मूला आपको बताया गया average mass will be पहले वाला यह mass 1 है mass 1 into abundance percentage plus mass 2 into abundance percentage okay average mass 1 का कितना है दोस्तों 12 into abundance percentage C12 का कितना है दोस्तों 98.93 आप यह percentage में है तो आपने यहां पर डारेक्टली लिख लिया okay plus दोस्तों दूसरा C13 का मास कितना है 13 AMU plus इसको भी आपको percentage निकाल के लिखना है 0.0107 okay तो average mass will be जितना भी आपका यह calculation होगा इसको इसके साथ multiply करेंगे इसको इसके साथ multiply करेंगे जो आपका total sum होगा तो यह है दोस्तों आपका average mass in AMU दोस्तों यहां पर क्या करना बढ़ रहा है कि आपको mass 1 के साथ abundance plus mass 2 के साथ abundance को आपको multiply करके add करना है बस इतना है okay दूसरा example हम लेते है calculating the average atomic mass of mg isotope mg 3 isotope दिया गया है एक दो तीन उसका abundance percentage दिया गया है okay abundance percentage of mg 26 के साथ mass mg 26 को multiply करके यह value है दोस्तों total add करतेंगे तो आपका value आ जाएगा यही है आपका average atomic mass of isotope mg okay यहां पर boron का आप कैसे निकाल लेंगे दोस्तों boron यहां पर 10 दिया गया है boron 11 दिया गया है mass boron का कितना है दोस्तों 10.013 amu and abundance percentage है 19.8 okay तो 19.8 है दोस्तों आपको percentage से दिया गया है तो percentage आपको निकलना पड़ेगा तो इसका value करीब करीब हो जाएगा 0.198 okay तो boron 11 का दोस्तों mass कितना है 11.009 और abundance से 80.2% calculate the average atomic mass कैसे निकाल होगे दोस्तों यह जो boron 10 का mass है mass को abundance के साथ multiply करना है यह दोस्तों abundance है और mass से multiply कर दिया plus boron 11 का जो mass है और abundance के साथ आपने multiply कर रहे है यह दोस्तों abundance है percentage खोला हुआ है और यह दोस्तों mass है तो इसके साथ multiply करके जो भी addition हो रहा है जो भी इसका value यह है दोस्तों इसका value यह है तो यह दोस्तों 10.81 amu तो ऐसे ही आप निकाल सकते हो Average Atomic Mask 2015 Jam में question आया था दोस्तो Gate or Jam के लिए बहुत important है Okay, thank you all of you guys